Hello friends, welcome to gk Sansar. आज हम सब Polity का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि है संविधान की प्रस्तावना। और इससे जुड़े आज हम जो क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं उसकी संख्या होगा 30 और ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप इस video को एंड तक देखिएगा और video जब पसंद आए तो Like और अपने दोस्तों के साथ Share जरूर कीजिएगा। इसका अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आखिर प्रस्तावना जो है वो है क्या। प्रस्तावना जो है वो भारतीय संविधान की भूमिका की भांति है, जिसमें संविधान के आदर्श, उद्देश्य, सरकार के स्वरूप, संविधान के स्रोत से संबंधित प्रावधान और संविधान की लागू होने की तिथि, इन सभी चीजों को संक्षेप में उल्लेखित करता है। और एक चीज और याद रखिएगा कि संविधान विशेषज्ञ एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान के परिचय पत्र की संज्ञा दी है। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि संविधान का जो प्रस्तावना है उसको परिचय पत्र की संज्ञा किसने दी, तो ये दिया है एन ए पालकीवाला। और हमारा जो संविधान है उसकी प्रस्तावना का अभी भाव जो है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में रखे गए उद्देश्य प्रस्ताव से हुआ है। और यही कारण है कि हमारा जो संविधान है उसकी प्रस्तावना को उद्देशिका कहकर भी संबोधित किया जाता है। ठीक है, और जो प्रस्तावना है वो अमेरिकी संविधान जो कि प्रथम लिखित संविधान है उससे ली गई है, लेकिन जो हमारा प्रस्तावना है उसकी भाषा पर ऑस्ट्रेलियाई संविधान की प्रस्तावना का प्रभाव है। एक चीज और जो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो 42वां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? 1976 में। ठीक है, कब हुआ था? 1976 में। और इसके द्वारा प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। ठीक है, इन तीन शब्दों को शामिल किया गया था 42वां संविधान संशोधन के तहत 1976 में। ठीक है, तो चलिए अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं बारी बारी से उन 30 क्वेश्चंस को। तो सबसे पहले थोड़ा जूम कर देते हैं जिससे कि क्वेश्चंस आपको आसानी से क्लियरली दिख सके। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ गया है आपके स्क्रीन पे। भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? किसमें प्रतिबिंबित होता है आपसे पूछा गया। तो खुद से भी आप ट्राई कीजिए, देखिए क्या आपके 30 क्वेश्चंस में से 25 क्वेश्चन सही होते हैं या नहीं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? उद्देशिका। ठीक है, भारत के संविधान के निर्माताओं का जो मत है वह किसमें प्रतिबिंबित होता है? उद्देशिका में होता है। और इसको सबसे पहले किसने रखा था? जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने रखा था। क्वेश्चन नंबर 2, निम्न में से किसने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र की संज्ञा दी है? अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है ना। तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? संविधान में जो हमारा प्रस्तावना है उसको परिचय पत्र की संज्ञा किसने दिया है? एन ए पालकीवाला ने। यहां पर ऑप्शन डी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किन शब्दों को जोड़ा गया? हम लोगों ने अभी भी डिस्कस किया इस चीज को, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर है समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। इन तीन शब्दों को बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था 1976 में, इसमें जोड़ा गया है। और बयालीसवां संविधान संशोधन जो है इसे मिनी संविधान भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रस्तावना से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर दो आपको कथन दिया गया है। पहला कथन कहता है कि प्रस्तावना की उत्पत्ति जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव से हुई है, और दूसरा कहता है कि प्रस्तावना को उद्देश्य का नहीं कहा जाता। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन जो है सत्य है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक नहीं दो। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ई, यानी कि प्रस्तावना की जो उत्पत्ति है वो जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव से हुई है। और ये कहां पर इन्होंने प्रस्तुत किया था? संविधान सभा के पटल पे। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द का सही अर्थ निम्न में से क्या है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न जो शब्द है इसका अर्थ क्या है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? आंतरिक व बाह्य मामलों में सर्वोच्च व स्वतंत्र निर्णय लेने की शक्ति। और मैं आपको जल्द ही पॉलिटी से जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उस पर एक video दूंगा, और वो जो होगा एक सीरीज के तौर पे होगा, जैसे कि हम सब देखेंगे स्रोत, साथ साथ प्रस्तावना, ऐसे करके हम सब बारी बारी से पढ़ेंगे, जिससे कि आपको आसानी से पॉलिटी कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, आज हम क्वेश्चन कर रहे हैं, क्वेश्चन के बाद देखते हैं, जल्दी ही आपको उस पर video मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व शब्द किस देश का संविधान से लिया गया है? किस देश के संविधान से लिया गया है? हमारे संविधान में समानता, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, ये प्रस्तावना में तीन शब्द है, है ना, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। तो आखिर ये तीन शब्द जो है कहां से लिए गए, किस देश के संविधान से लिए गए? तो ये लिया गया है फ्रांस से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहां पर दो कथन है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 मामले में प्रस्तावना को संशोधनीय माना गया। थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, इसे आप करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरा है बेरूबारी संघ 1960 के मामले में प्रस्तावना को संशोधनीय माना गया। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है?
तो इसमें जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए, केवल वन। ठीक है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 मामले में प्रस्तावना को संशोधनीय माना गया है। यहाँ पर एक चीज मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा कि संशोधनीय तो जरूर माना गया, लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन रखा गया, ठीक है, कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधनीय है हमारा संविधान, लेकिन मूल ढांचे से संबंधित विषयों में संशोधन संभव नहीं होगा। ठीक है, इस चीज को भी आप याद रखिएगा। तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option A. Question number eight देखिए, संविधान की प्रस्तावना दीर्घकालिक सपनों का विचार है, निम्न में से यह कथन किसका है? यह जो कथन है वह किसका है? तो ये जो कथन है वो है सर अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर का। ठीक है, संविधान की जो प्रस्तावना है वह दीर्घकालिक सपनों का विचार है, यह कथन सर अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर का है। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रस्तावना से संबंधित संविधान संशोधन है। प्रस्तावना से संबंधित जो संविधान संशोधन हुआ था वो कौन सा संविधान संशोधन है? तो हमने आपको बताया कि बयालीसवां संविधान संशोधन जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में जो हुआ था, ये प्रस्तावना से संबंधित संविधान संशोधन है और इसे मिनी संविधान भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, न्याय में सम्मिलित सभी पक्ष जिसमें कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तीनों आते हैं, भारतीय संविधान में किस देश से ग्रहण किए गए हैं? फ्रांस, रूस, अमेरिका या फिर जर्मनी। तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? गेस कीजिए। सही आंसर होगा रूस। मैं आपको बता दूं कि न्याय में सम्मिलित सभी पक्ष जो हैं, यानी कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ये जो पक्ष हैं ये हमारा रूस का जो क्रांति हुआ था, रूसी क्रांति, वहां से लिया गया, उसी पर आधारित है। तो यहां पर ऑप्शन बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, राजनीतिक लोकतंत्र तब तक अस्थायी नहीं बन सकता जब तक कि उसके मूल्यों में सामाजिक लोकतंत्र नहीं हो। उक्त कथन किसका है? यह जो कथन है किसका है? तो ये किसने कहा है? ये कहा है बी आर अंबेडकर ने। ठीक है, बी आर अंबेडकर ने कहा है कि राजनीतिक लोकतंत्र तब तक अस्थायी नहीं बन सकता जब तक कि उसके मूल्यों में सामाजिक लोकतंत्र नहीं हो। प्रश्न संख्या बारह देखिए यहां पर क्या कह रहा है, विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंध को निम्नलिखित में से कौन प्रतिबिंबित करता है? पहला कहता है यदि विधियां अधिक हो तो स्वाधीनता कम होती है। दूसरा कहता है यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है। तीसरा कहता है यदि स्वाधीनता है तो विधि निर्माण जनता को करना होगा। और डी कहता है यदि विधि परिवर्तन बार बार होता है तो वह स्वाधीनता के लिए खतरा है। तो यहां पर कौन सा सही होगा? तो होगा ऑप्शन बी, यानी कि कहने का मतलब है कि यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं होगी। तो यहां पर विधि होना जरूरी है, कानून होना जरूरी है।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। देखिए, भारत में निम्नलिखित में से समाजवाद के किस स्वरूप को अपनाया गया है? हमारे देश में जो समाजवाद है वह किस स्वरूप में अपनाया गया है? तो यह अपनाया गया है लोकतांत्रिक समाजवाद में। यहां पर ऑप्शन सी जो है सही आंसर होगा। ठीक है, देख लीजिए ऑप्शन सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत में लोकतंत्र का कौन सा स्वरूप प्रचलित है? हमारा जो देश है इसमें लोकतंत्र का कौन सा स्वरूप जो है प्रचलित है? बिल्कुल सही आंसर है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। ऑप्शन यहां पर जो बी है वो सही आंसर होगा। फोर्टीन का ऑप्शन बी, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा में कब प्रस्तुत किया गया? अभी हम लोगों ने बात की थी इसके बारे में, और किसके द्वारा किया गया था? डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ठीक है, संविधान सभा के सामने। तो ये उद्देश्य प्रस्ताव जो है कब प्रस्तुत किया गया था ये भी मैंने आपको बताया है, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय गणतंत्र की छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? हमारे गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या रही थी जब संविधान लागू किया गया था? तो यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, उसमें से एक आपको फाइंड आउट करनी है। तो सही आंसर यहाँ पर है ऑप्शन सी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य, ये रहा था। ठीक है, वस्तु स्थिति क्या रहा था? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है सही। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द 1975 में भारतीय की भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था। बंधुत्व, संप्रभु, समानता या फिर अखंडता। तो यहां पर जो सही आंसर हो जाएगा सेवनटीन का वो क्या होगा? अखंडता, क्योंकि हमने आपको बताया समाजवाद, ठीक है, कौन से तीन वर्ड जोड़े गए थे? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। ये 1976 में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था जिसमें प्रस्तावना में शब्द तीनों जोड़े गए हैं। ठीक है, तो उन्नीस सौ पचहत्तर में अखंडता शब्द नहीं जोड़ा गया था। बाकी ये बंधुत्व, संप्रभु और समानता था, लेकिन अखंडता जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया है बयालीसवां संविधान संशोधन के अंतर्गत, जिसे मिनी संविधान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? मूल अधिकार, संविधान की प्रस्तावना, नौवीं अनुसूची या फिर राज्य के नीति निर्देशक तत्व। कौन सा वो ऑप्शन है जो कि हमारे देश को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है?
तो ये कौन करता है? तो ये करता है आपका संविधान की प्रस्तावना, option B. Question number 19, निम्नलिखित उद्देश्यों में से कौन सा एक भारत के संविधान की उद्देशिका में सन्निविष्ट नहीं है? कौन सा वो ऑप्शन है जो कि हमारे देश के संविधान की उद्देशिका में सन्निविष्ट नहीं है, सम्मिलित नहीं है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? वो होगा आर्थिक स्वतंत्रता। क्वेश्चन नंबर 20, सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जाना जाता है। सभी व्यक्ति जो है पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत माना जाता है किसके अंतर्गत? तो यह माना जाता है सार्वभौमिकता के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? हमारा जो संविधान है उसकी प्रस्तावना में कौन सा ऑप्शन है जो कि वर्णित नहीं है? सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय या फिर धार्मिक न्याय। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, धार्मिक न्याय। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? हमारे देश का संविधान जो है उसमें कौन सा भाग है जो कि संविधान की आत्मा के तौर पे जाना जाता है? तो ये काफी फेमस प्रश्न है, काफी बार पूछा भी गया है। तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन को यूपीपीएससी मेंस 2008, यूपीपीएससी मेंस 2013, यूपीपीएससी मेंस 2015, bpsc 2014 कई दफा इस क्वेश्चन को पूछा है। तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हमारे देश का जो संविधान का कौन सा भाग है जिसको कि संविधान की आत्मा कहा जाता है। तो ये कहलाता है आपका कौन सा? बिल्कुल सही आंसर है उद्देशिका, ऑप्शन सी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 23 आपके स्क्रीन पे है। निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? तो किसका है यहां पर सही आंसर जो है कौन सा हो जाएगा? तो ये होगा आपका केशवानंद भारती बनाम केरल विवाद। ठीक है, ऑप्शन यहां पर डी सही है। क्वेश्चन नंबर 24, भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है? हमारा जो संविधान है उसकी उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है? तो उसकी संख्या कितनी है? 3। आप कमेंट करके बताइएगा तो वो 3 कौन-कौन से हैं, क्योंकि हमने आपको बताया क्वेश्चन में भी आपने देखा है वो 3 न्याय कौन-कौन से हैं।
क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? कौन सा है वो? मौलिक अधिकार है, संविधान की प्रस्तावना है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है या फिर संसद है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? संविधान की प्रस्तावना। 26, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? हमारा जो संविधान है उसमें प्रस्तावना में कौन सा स्वतंत्रता का वर्णन, कौन सी आजादी की वर्णन नहीं है? विचार की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता या फिर आर्थिक स्वतंत्रता। कौन सा स्वतंत्रता जो है वह हमारे संविधान की प्रस्तावना में वर्णित नहीं है? तो वह है आपका कौन सा? बिल्कुल सही है, आर्थिक स्वतंत्रता। क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? तो इस क्वेश्चन को भी पूछा गया है यूपी पीसीएस प्री 2012 में, और साथ ही साथ यूपी लोअर सब इंस्पेक्टर वाले जो पेपर हुआ था उसमें 2013 में पूछा गया है, छत्तीसगढ़ पीसीएस में पूछा गया 2013 में, तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। इसी के अंतर्गत, इसी विवाद के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा प्रस्तुत किया कि उद्देशिका जो है संविधान का भाग है। क्वेश्चन नंबर 28, निम्न में से कौन सही है? चार ऑप्शन जो है इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है सही है? तो सभी ऑप्शन को अगर हम बारी बारी से देखें तो पहला कहता है कि सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत नहीं है। दूसरा कहता है कि देश में सामाजिक समानता पहले से विद्यमान थी। तीसरा कहता है कि सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। और चौथा कहता है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अगर आप ध्यान देंगे तो सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है, ये आपका सही है, क्योंकि हमारा संविधान जो है सभी को समानता और सभी को समान नजर से दिखता है, सभी को समान यहाँ पे क्या दिया गया है, हक दिया गया है, अधिकार दिया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है। धर्मनिरपेक्ष जो हमारा देश है कहा जाता है, तो इसमें कौन सा सही सही निरूपित करता है धर्मनिरपेक्ष को, वो कौन सा ऑप्शन है? भारत में अनेक धर्म हैं, या फिर भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, या धर्मानुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, या भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। बहुत अच्छा प्रश्न है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। ठीक है, option D is the right answer. Question number thirty देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली किसने कहा है?
प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली किसने कहा है, किसके द्वारा ये कहा गया है? तो ये कहा है के एम मुंशी ने। ठीक है, किसने कहा है? के एम मुंशी ने। और इस क्वेश्चन को छत्तीसगढ़ पीसीएस, bpsc, जेपीएससी, साथ ही साथ ssc, सीजीएल में पूछा गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस तरह से जो टॉप थर्टी क्वेश्चन थे जो कि हमारा संविधान का प्रस्तावना से था, कंप्लीट होता है। और जल्दी हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, जिससे कि जो क्वेश्चन हमने देखा है, जो छूटा भी है आपसे, वो आसानी से आप कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का सेशन आपको पसंद आया होगा और आप लोग ने एटलीस्ट ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन सही किए होंगे। तो कितने सही हुए आप कमेंट करके बताइएगा और जो भी कॉम्प्लीमेंट्स देनी है आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही साथ इसका पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और आप हमारे साथ बने रहें। अपना सपोर्ट जो है लाइक और अपना कमेंट से जरूर देते रहिए। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्ज आपको नहीं देनी होती है। Thanks for watching.